बच्चों, पिछले अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार वित्तीय विवरण के बहुत से मदों का लेखांकन अनुपात के आधार पर उनके रेशियो या उसके अनुपात की गणना हम करते हैं। यहाँ हम देखेंगे कि यही वित्तीय मदें जो हैं, जब वो रोकड़ के रूप में हमारे सामने होती हैं तो हम कैसे पता लगाते हैं कि व्यापार में किस तरह से ये रोकड़, कितनी रोकड़ आई और कितनी रोकड़ व्यापार से गई, कहाँ कहाँ पर गई, यानी कि इनके आने का, इनफ्लो का और जाने की यानी कि आउटफ्लो की क्या स्थिति है। तो रोकड़ प्रवाह विवरण यानी कि CASH FLOW STATEMENT के अंतर्गत आइए देखते हैं कि हम रोकड़ से संबंधित किन-किन विषयों को जानेंगे। सबसे पहले तो हम इसके अर्थ को समझ लें कि क्या है रोकड़ प्रवाह। कुछ बिंदुओं के आधार पर हम रोकड़ प्रवाह को और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। रोकड़ प्रवाह के बारे में हम देखते हैं कि एक फर्म की वित्तीय स्थिति में होने वाले परिवर्तन का ये एक विवरण है। कोई भी फर्म हमेशा एक ही स्थिति में नहीं रहती है। जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं तो हम देखते हैं कि गत वर्ष से इस वर्ष के कंपैरिजन में किसी फर्म की जो वित्तीय स्थिति थी, उसकी जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वो चेंज हो जाती है। कई बार गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष अच्छी फाइनेंशियल कंडीशन रहती है, अच्छा लाभ दिखाई देता है, लेकिन कई बार इसका उल्टा भी होता है। कई बार हम देखते हैं कि फर्म गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष लॉस में जा रही है। कैश रिलेटेड स्टेटमेंट को जब हम देखते हैं तो हमको ये पता चलता है कि कैश की पोजीशन कंपनी में क्या है। यहाँ जब हम कैश की बात करते हैं तो हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट यानी रोकड़ और रोकड़ समतुल्य जितनी भी मदें होती हैं सबको इसके अंतर्गत शामिल कर लेते हैं। तो एक तो हम इसमें देखते हैं कि दो विवरण में हुए रोकड़ के परिवर्तन को ये प्रदर्शित करता है रोकड़ प्रवाह विवरण कि किस तरह से दो विवरणों में रोकड़ में परिवर्तन हुआ, पहले से उसकी मात्रा बढ़ी या घटी, इनफ्लो शो कर रहा है या आउटफ्लो शो कर रहा है, इस तरह से। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि कैश इनफ्लो और आउटफ्लो का जो, के कारण जो कैश बैलेंस है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है।
ईयर के एंड में हम देखते हैं कि जब हम कैश अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पर हम कैश अकाउंट का जो बैलेंस निकालते हैं वो ये शो करता है कि फर्म में at the end of the year कितनी कैश बची हुई है। अब जब हम कैश फ्लो भी प्रिपेयर कर लेते हैं तो हम ये देखते हैं कि ये जो कैश इनफ्लो हो रहा है या फिर आउटफ्लो हो रहा है, कैश अंतर्वाह है या बहिर्वाह, यानी फर्म में कैश का आना इनफ्लो और फर्म से कैश का जाना आउटफ्लो, इसका जो रोकड़ शेष था हमारे फर्म में, जो बैंक बैलेंस या कैश बैलेंस था हमारे फर्म में, उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। क्या गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष हमारी कैश जो है बैलेंस जो है वो कम शो कर रही है, या गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष हमारा जो कैश बैलेंस है वो ओवर या ज़्यादा शो कर रहा है। साथ ही साथ हम इसमें ये देखते हैं कि अगर कैश या कैश इक्विवेलेंट, रोकड़ या रोकड़ समतुल्य, यानी बहुत से ऐसे लिक्विड एसेट्स जो होते हैं जैसे बैंक में पैसा जमा है या सिक्योरिटीज जिनको हम बहुत जल्दी से कैश में कन्वर्ट करवा सकते हैं, इस तरह के जो चीज़ें होती हैं उनको हम कैश इक्विवेलेंट यानी रोकड़ के समतुल्य मान लेते हैं। तो अगर हम इस एनालिसिस में ये देखते हैं कि हमारा कैश या फिर कैश इक्विवेलेंट वृद्धि हो रही है, इसमें इसमें इंक्रीमेंट हो रहा है, तो हम इसको मान लेते हैं कि फर्म में ये कैश इनफ्लो को प्रदर्शित करता है, कैश आई है, कैश इनफ्लो हुआ है, इसको प्रदर्शित करता है, या जिसे हम कहते हैं कि बिजनेस में वो रोकड़ के अंतर्वाह को, रोकड़ के अंदर आने को प्रदर्शित करता है। दूसरी स्थिति इसके ठीक विपरीत बनती है जब हम देखते हैं कि ये कैश या कैश इक्विवेलेंट में वृद्धि की जगह कमी होती है, गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष वो कम होने लगता है। तो ऐसी कंडीशन में हम ये मान लेते हैं कि ये जो स्थिति है ये बिजनेस में कैश आउटफ्लो को प्रदर्शित कर रहा है, रोकड़ बहिर्वाह को प्रदर्शित कर रहा है, यानी रोकड़ जा अधिक रही है, खर्च अधिक हो रही है, इस स्थिति को ये प्रदर्शित करता है। तो इन बिंदुओं के आधार पर हम इसके अर्थ को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। और अच्छे से समझने के लिए आइए यहाँ पर हम आ, खान और जैन की दी गई एक परिभाषा पर एक नजर डालें। इनका मानना है कि रोकड़ प्रवाह विवरण रोकड़ एवं रोकड़ तुल्य के कोष के आधार पर फर्म के वित्तीय स्थिति में परिवर्तन का विवरण होता है। जैसा कि अभी तक हमने इसके अर्थ के बारे में जाना, इन्होंने भी यही माना है कि वास्तव में ये एक ऐसा विवरण है, ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जिससे हम बहुत आसानी से फर्म में कैश की क्या स्थिति है, कैश रिलेटेड फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, इसको हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं।
तो इसके अर्थ और परिभाषा को जान लेने के बाद आइए अब देखें कि ये जो रोकड़ प्रवाह विवरण है यानी CASH FLOW STATEMENT है, ये लेखांकन प्रमाप ए एस थ्री जो कि संशोधित हो गया है उसके अंतर्गत किन किन बिंदुओं को शामिल करता है, यानी कि किन कंडीशंस के अंतर्गत ये बनाया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं, फर्स्ट इसके अंतर्गत हम बनाते हैं संचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह, यानी कि cash flow from operating activities. किस तरह बनाया जाता है, क्या प्रारूप होगा, कौन-कौन से प्रिंसिपल हम यहाँ पे फॉलो करेंगे, इसको तो हम देखेंगे बाद में जब हम इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। फिलहाल यहाँ ये जान लेना जरूरी होता है कि ऑपरेटिंग एक्टिविटीज है क्या। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज यानी कि संचालन क्रियाओं के अंतर्गत वो सभी क्रियाएं शामिल कर ली जाती हैं जो किसी भी उद्यम को, किसी भी व्यापार को या किसी उत्पादन की पूरी प्रक्रिया को ऑपरेट करने के लिए, चलाने के लिए बहुत जरूरी होती हैं। जैसे कि हमने देखा था कि किसी व्यापार को चलाने के लिए पांच साधनों की जरूरत पड़ती है। कौन-कौन से पांच साधन? भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस। यहाँ पर हम जो भी इन साधनों पर खर्च करते हैं, हम क्यों खर्च करते हैं? क्योंकि हमको ऑपरेट करना है बिजनेस को, हमको चलाना है, हमको वहां पर उत्पादन कार्य करना है। तो इससे रिलेटेड यानी किसी उत्पादन प्रक्रिया को ऑपरेट करने से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं उनको हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस एक्टिविटीज में डाल देते हैं। कौन-कौन से एक्सपेंसेस होते हैं, इनके क्या उदाहरण है, इसको हम आगे देखेंगे। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं विनियोग क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह। यहाँ हम विनियोग यानी कि cash flow from investing activities के बारे में जानेंगे। एक फर्म में केवल ऑपरेटिंग एक्टिविटीज ही नहीं होती। हमने पहले के अध्यायों में भी देखा कि एक उत्पादक जो होता है या फिर व्यापारी जो होता है, एक तो वो उत्पादन कार्य करता है, लेकिन साथ-साथ वो पूंजी निर्माण के कार्य को भी बखूबी करता है। कभी वो अपने फर्म के शेयर बेचता है, कभी वो कहीं से शेयर खरीदता है, कभी वो पूंजी निर्माण के लिए भूमि या भवन खरीदता है या फिर और कहीं पर भी इन्वेस्ट करता है। तो इन शेयर्स, बॉन्ड, ऋण पत्र, अंश पत्र में जो भी विनियोग किए जाते हैं वो सभी विनियोग क्रियाओं यानी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के अंतर्गत आते हैं। अब कौन-कौन से ऐसे व्यय है जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर लिए जाएं, ये हम जानेंगे जब हम इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पे आएंगे।
तीसरा बिंदु ये जान लेना चाहिए कि वित्तीय क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह की गणना करनी होती है। Cash flow from financing activity, finance related, bank insurance से रिलेटेड जो फाइनेंसिंग जो भी एक्टिविटीज होती हैं वहाँ पर हम जो भी आय व्यय करते हैं उससे रिलेटेड जो भी मदें होती हैं वो सारी की सारी फाइनेंसिंग एक्टिविटीज के अंतर्गत आती हैं। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि अगर हम कैश फ्लो यहाँ पर बना रहे हैं तो उसके लिए हमको cash flow from operating activity, cash flow from investing activity and cash flow from financing activity, तीनों को इंक्लूड करके, तीनों को शामिल करके साथ-साथ चलना होगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो हम कैश फ्लो बनाते हैं इनके बारे में हमने जाना कि क्या है, क्यों बनाया जाता है। एक नज़र डालते हैं कि इनकी विशेषताएं क्या हैं, कौन-कौन सी विशेषताएं इसमें पाई जाती हैं। तो सबसे पहले इसकी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि एक विशेष अवधि के लिए बनाया जाता है। जैसे कि हम देखते हैं कि व्यापार खाता, लाभ हानि खाता, चिट्ठा यानी कि स्थिति विवरण एक विशेष वर्ष के लिए बनाया जाता है, वर्ष के अंत में बनाया जाता है। बिल्कुल ऐसा ही CASH FLOW STATEMENT भी एक विशेष समयावधि के लिए बनाया जाता है, या तो वो एक महीने के लिए, एक महीने की जो कंप्लीट एक्टिविटी होगी उसके लिए होगा, छमाही होगा या फिर वार्षिक होगा, लेकिन किसी न किसी जो भी फर्म के द्वारा पूर्व निर्धारित अवधि आ, की गई है उसके आधार पर ही ये बनाए जाते हैं। दूसरी इसकी विशेषता ये होती है कि ये दो स्थिति विवरण के बीच की स्थिति को बताता है। हम दो स्थिति विवरण के बीच की स्थिति को कंपेयर करते हैं तभी तो हम पता लगा पाते हैं कि कैश इनफ्लो है कि कैश आउटफ्लो है, फर्म में कैश की कंडीशन क्या है, ये हम तभी पता लगा पाते हैं जब हम दो विवरणों को आपस में कंपेयर करते हैं, उनकी हम तुलना करते हैं। तीसरी बात हम इसमें ये देखते हैं कि रोकड़ की स्थिति में परिवर्तन और शुद्ध लाभ से उसके संबंध को भी ये दर्शाता है। कैश में क्या चेंजेस आया, कैश गत वर्ष की अपेक्षा बढ़ी है या घटी है, इनफ्लो की कंडीशन शो हो रही है कि आउटफ्लो की कंडीशन शो हो रही है, ये तो बताता है, साथ-साथ शुद्ध लाभ से इसका संबंध जोड़ता है। लाभ हानि खाते के अंतर्गत जब अप्रत्यक्ष व्ययों को भी घटा दिया जाता है सकल लाभ में से, तो वहां पर हमको जो शुद्ध लाभ प्राप्त होता है उसमें कैश इनफ्लो या आउटफ्लो का क्या प्रभाव पड़ता है, किस तरह से वो परिवर्तित होता है, CASH FLOW STATEMENT के द्वारा इस बात को भी हम बहुत अच्छे से समझ पाते हैं।
एक इसकी विशेषता ये भी होती है कि एक विशेष अवधि के दौरान स्रोत और निधि को दर्शाता है। स्रोत, सोर्सेस, निधि यानी फंड, कहाँ कहाँ पे पैसा आया, किस किस फंड में कहाँ पे कितना कितना कैश हमारे पास उपलब्ध है। एट प्रेजेंट एक फंड की एक सोर्स की क्या कंडीशन है, इसको भी बहुत अच्छे से CASH FLOW STATEMENT प्रदर्शित करता है। साथ में हम ये देखते हैं कि स्थायी संपत्ति के साथ-साथ ये जो मौजूदा चालू संपत्तियां होती हैं फर्म में, उनका भी पूरा का पूरा विवरण ये प्रदर्शित कर देता है। प्रैक्टिकली जब हम इसके क्वेश्चन बनाएंगे तो हम देखेंगे कि जब हम, अ, ऑपरेटिंग या फाइनेंसिंग या इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ को लेके चलते हैं, हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि हम करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी को किस प्रकार कंपेयर करते हैं और एक रिजल्ट हम वहाँ पर शो करते हैं कि करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज़ की स्थिति क्या है। तो एक विशेषता के रूप में हम कह सकते हैं कि न केवल फिक्स एसेट्स बल्कि करंट एसेट्स की पोजीशन को भी ये बताता है। साथ ही साथ एक परियोजना के रूप में ये कार्य करता है। परियोजना के रूप में हम ये कह सकते हैं कि जिस तरह हम जब बजट बनाते हैं तो बजट बनाने के पहले हम देखते हैं कि हमारे पास कैश कितना अवेलेबल है, किस आधार पर हम बजट बनाएं। हर बजट का कोई ना कोई आधार होता है। हमारे पास जितना कैश होगा हम उसके अंदर ही बजट बनाएंगे, उससे ज़्यादा का बजट हम बना नहीं सकते। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि CASH FLOW STATEMENT को एक प्रोजेक्ट, एक परियोजना के रूप में भी हम देख सकते हैं, क्योंकि ये, आ, सीधा-सीधा शो कर देता है कि कैश की स्थिति क्या है, आ, इनफ्लो या आउटफ्लो की स्थिति क्या है, और एक आधार प्रदान करता है जिसके आधार पर बजट निर्माण किया जा सकता है। तो बजट के लिए एक परियोजना का कार्य करता है, ये भी एक इसकी विशेषता है। साथ ही एक बात ये भी देखने को मिलती है कि ये विवरण फर्म की नगद आय क्षमता का सूचक होता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कैश की, तो कैश में उसके पास कितनी अमाउंट है, कैश इनकम, उसकी नेट कैश इनकम कितनी है, उसको ये शो करता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि CASH FLOW STATEMENT की अपनी बहुत सारी विशेषताएं होती हैं। अब आइए देखते हैं कि क्यों बनाया जाता है CASH FLOW STATEMENT। क्या अगर CASH FLOW STATEMENT नहीं बनाएंगे तो फर्म काम नहीं करेगी, एक्टिविटीज नहीं होंगी? क्या शुद्ध लाभ या शुद्ध हानि हम नहीं निकाल सकते? क्योंकि इसके पहले के चैप्टर्स में भी हमने देखा, हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ही देखा कि फाइनेंशियल रिलेटेड बहुत सारे, अ, अकाउंट तो हम वहाँ पे मेंटेन कर चुके हैं। तो उसके बाद फिर कैश फ्लो की क्या जरूरत पड़ी, क्यों बनाया गया? आइए देखते हैं कि CASH FLOW STATEMENT का उद्देश्य क्या होता है। इसके अंतर्गत सबसे पहले हम देखते हैं कि विनियोग व वित्तीय क्रियाओं से रोकड़, रोकड़ समान प्राप्तियों की जानकारी हमको प्राप्त होती है।
नॉर्मल जो हम कैश अकाउंट बनाते हैं वहाँ पर हम एग्जैक्ट जो कैश रिसीव या कैश पेमेंट है उसको हम लेजर के अकॉर्डिंग वहाँ पर एंट्री कर देते हैं। लेकिन जब हम फ्लो बनाते हैं, CASH FLOW STATEMENT बनाते हैं, तो यहाँ पर हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के साथ-साथ जो वित्तीय जो क्रियाएँ होती हैं, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ जो होती हैं, उनको भी हम शामिल करते हैं। तो न केवल ऑपरेटिंग बल्कि इसको बनाने से हमारे फाइनेंसिंग और हमारी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी भी हमको पता चल जाती है। दूसरा उद्देश्य हमारा ये होता है कि संचालन विनियोग एवं वित्तीय क्रियाओं से रोकड़ एवं रोकड़ समान प्रयोग का के जो भुगतान की जानकारी होती है ये पता चल जाती है। यानी कि जब हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी के साथ-साथ जब cash flow from financing activities and cash flow from investing activities बनाते हैं तो उसका जो हमको रिजल्ट प्राप्त होता है वो हमारे लिए प्राप्त होता है किस रूप में, रोकड़ एवं रोकड़ समान प्रयोग एवं भुगतान के रूप में प्राप्त होता है कि इस फाइनेंसिंग के लिए, इस इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के लिए कितना कैश या कैश इक्विवेलेंट मदों का प्रयोग किया गया है। एक महत्वपूर्ण उद्देश्य ये भी है कि इससे रोकड़ एवं रोकड़ समान शुद्ध परिवर्तन की जानकारी मिलती है। ये तो हमने पहले भी जाना, मुख्य उद्देश्य हमारा यही है, क्योंकि इसको जब हम बनाते हैं और दो विवरणों को हम कंपेयर करते हैं तो कैश की कंडीशन क्या है एंड कैश इक्विवेलेंट, रोकड़ तुल्य जो संपत्तियां हैं उनकी कंडीशन क्या है, उनमें चेंजेस क्या है, इसकी जानकारी बहुत आसानी से मिलती है। एक उद्देश्य हम ये भी कह सकते हैं कि ये दो स्थिति विवरण के मध्य संचालन, विनियोग और वित्तीय जो क्रियाएं हैं उसकी पूरी की पूरी स्थिति को प्रदर्शित करता है और उसमें रोकड़ भुगतान और रोकड़ प्राप्ति की क्या स्थिति है इसकी जानकारी हमको हो जाती है। जब हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाएंगे तो हम देखेंगे कि जब हम cash flow from operating activity के साथ-साथ cash flow from investing activity and cash flow from financing activity की कैलकुलेशन भी करते हैं तो उसका हमको जो रिजल्ट मिलता है वो हमको रोकड़ और रोकड़ समान भुगतान की जानकारी, cash and cash equivalent payment की जानकारी देता है कि इन एक्टिविटीज में कैश, रोकड़ और कैश रिलेटेड, कैश इक्विवेलेंट, रोकड़ के समान किस तरह का भुगतान, कितना भुगतान किया गया है। तो इन उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए रोकड़ प्रवाह विवरण बनाया जाता है। जब हम इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए रोकड़ प्रवाह विवरण बनाते हैं, CASH FLOW STATEMENT बनाते हैं, तो उससे हमको लाभ क्या होता है, फर्म को लाभ क्या होता है, ये हम कह सकते हैं। महत्व क्या है, हम ये कैसे कह सकते हैं कि ये काफी महत्वपूर्ण है। तो एक तो हम सबसे पहले देखते हैं कि सबसे पहली बात यह है कि रोकड़ स्थिति का मूल्यांकन किया जा सकता है। कैश एक महत्वपूर्ण मद है किसी भी, अ, फर्म का।
जब हम CASH FLOW STATEMENT के आधार पर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की पोजीशन का पता लगा लेते हैं तो वो किसी भी फर्म के लिए आधार बनता है बजट का। यानी अब वो फर्म देखती है कि मेरे पास कितना कैश है, या कैश इक्विवेलेंट कितनी संपत्तियाँ हैं मेरे पास, और आ, नगद में मुझे जो क्रय विक्रय करना है, नगद में मुझे जो व्यवहार करना है, आ, वो किस लेवल तक, किस सीमा तक वो कर सकता है। दूसरा ये पता चल जाता है कि नियोजन और नियंत्रण किस प्रकार से किया जाए। आपके पास कैश है तभी आप कोई प्लान करेंगे, उसको खर्च करने की योजना बनाएँगे, बजट बनाएँगे। और दूसरी बात हम ये कह सकते हैं कि अगर आप योजना बनाएँगे, नियोजन करेंगे, तभी आप अपने पास जो भी आपके पास जो कैश है उसका आप सही यूज़ कर सकते हैं, उसको सही जगह पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोनों चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड हैं। हम ये कहें कि ये जो हम CASH FLOW STATEMENT बनाते हैं इसके आधार पर हम योजना बना सकते हैं और इन्हीं योजनाओं के आधार पर फिर हम आगे की जो हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं, चाहे वो फाइनेंसिंग हो, ऑपरेटिंग हो या फिर इन्वेस्टिंग हो, उसको हम संचालित कर सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पर जो आती है नियंत्रण। दो विवरणों को जब हम यहाँ पर कंपेयर करते हैं, जिससे हम CASH FLOW STATEMENT बनाएं, कैश फ्लो की स्थिति का, इनफ्लो का, आउटफ्लो का पता लगाएँ, तो कहीं ना कहीं हमको ये पता चल जाता है कि इनमें कंपेयर करने के बाद जो स्थिति दिखाई दे रही है उसका कारण क्या है। अगर इनफ्लो है, कैश है हमारे पास, गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष ज़्यादा है, तब तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर कहीं पे किसी कंडीशन में ये गिरता हुआ स्तर अगर यहाँ पर दिखाई देता है कि पहले कैश की स्थिति अच्छी थी गत वर्ष और इस वर्ष थोड़ा सा कैश जो है वो आउटफ्लो ज़्यादा है, आ, कैश जो है वो कम हो गया है, तो फिर एक सोल्यूशन हम वहाँ पे ढूंढते हैं, एक नियंत्रण स्थापित करने की हम बात करते हैं कि कैसे इस कंडीशन को कंट्रोल में लाया जाए। तीसरा एक लाभ हमको ये मिलता है कि यहाँ पर निष्पादन मूल्यांकन हो पाता है, यानी यहाँ पर एक फर्म ये देख पाती है कि नगद बजट के साथ रोकड़ प्रवाह की तुलना नकदी संसाधनों के प्रबंधन में प्रबंधन की सफलता और असफलता की जानकारी यहाँ पर हमको प्राप्त हो जाती है। जो भी कैश, जो भी आ, वहाँ पर कैश इक्विवेलेंट संपत्तियाँ हैं जो यूज की गई हैं बिजनेस में, कितनी अच्छे प्रबंधकीय क्षमता के साथ वो बिजनेस में प्रयोग में लाई गई हैं, कितना अच्छा मैनेजमेंट है, ये भी इसकी स्थिति को देखने के बाद प्रूफ हो जाता है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर ये भी देखने को मिलती है कि इसके आधार पर हम लंबी अवधि की योजनाएँ तैयार कर सकते हैं।
हम ये जब जान जाते हैं कि फर्म की जो स्थिति है, कैश की जो कंडीशन है, वो काफ़ी अच्छी है, इनफ्लो है, बहुत अच्छा है, तो उसके आधार पर हम एक अनुमान लगा सकते हैं, एक अंदेशा लगा सकते हैं कि भविष्य में नियंत्रण अगर रखा जाए तो इस तरह की स्थिति बनी रहेगी। और इसके आधार पर जैसे कि हमने पहले भी देखा कि बजट जैसे अगर हम तैयार कर सकते हैं तो उसी आधार पर हम फर्म के लिए नियोजन भी कर सकते हैं, यानी कि एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग यहाँ पर हम कर सकते हैं, एक अच्छी योजना फर्म के लिए हम बना सकते हैं। एक लाभ ये भी हो सकता है कि विभिन्न क्रियाओं में अलग-अलग रोकड़ प्रवाह यहाँ से हमको ज्ञात हो जाता है। हम ओवरऑल ये नहीं देखते हैं कि कैश इनफ्लो क्या है, आउटफ्लो क्या है। यहाँ पर हमने देखा कि इसको हम तीन भागों में बांट देते हैं, बहुत आसानी से हम तीनों को अलग कर लेते हैं। हमको ये पता चल जाता है कि ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में कैश की क्या पोजीशन है, कितनी खर्च हुई, कितनी आई। सेकंड, हम ये देख लेते हैं कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कितना कैश यूज हुआ, कितना हमने लगाया, कितना हमको आउटपुट मिला। वैसे ही हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी भी देख लेते हैं कि हमने फाइनेंसिंग में कितनी कैश यूज़ की, क्या हमको आउटपुट मिला। तो ये अलग-अलग जो क्षेत्र होते हैं कैश के लिए, अलग-अलग जो साइड होते हैं जहां पर हम लगा सकते हैं कैश को एक फर्म में, एक तो ये उसको रिप्रेजेंट करता है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये देखने को मिलती है कि तरलता की स्थिति यहाँ पर हमको पता चल जाती है, लिक्विडिटी की स्थिति क्या है फर्म में, यानी कौन-कौन सी एसेट्स ऐसी हैं जिनको हम लिक्विड एसेट्स मान सकते हैं, या फिर हम कहें तो लिक्विडिटी की स्थिति क्या है, कितनी संपत्तियां ऐसी हैं जिनको हम जरूरत पड़ने पर तुरंत कैश में कन्वर्ट करवा सकते हैं। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये भी पता चलती है कि बहुत सारे प्रश्नों के जवाब मिल जाते हैं। एक व्यापारी जब व्यापार करता है तो फर्म में कर से लेकर उत्पादन की पूरी प्रक्रिया तक बहुत सारे सवाल उठते हैं, कितनी लाभ हुई, कितना लाभ हुआ, कितनी हानि हुई, क्यों हुआ, गत वर्ष से इस वर्ष की क्या स्थिति थी, क्यों थी। इस तरह के सवालों के जवाब हम CASH FLOW STATEMENT के माध्यम से बहुत आसानी से दे सकते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक विवरण कैश से रिलेटेड, कैश इक्विवेलेंट से रिलेटेड पूरा का पूरा विवरण ये आपके समक्ष प्रस्तुत कर देता है। ये तो हमने बात की इसके महत्व की। जैसे इसके बहुत सारी विशेषताएं हैं, वैसे ही हमने देखे कि इसके बहुत सारे उद्देश्य हैं। उन उद्देश्यों को प्राप्त जब हम कर लेते हैं तो फर्म को क्या लाभ मिलता है, क्या महत्व, क्या प्रॉफिट होता है, फर्म को क्या लाभ मिलता है, ये हमने जाना। लेकिन इसकी अपनी कुछ सीमाएं होती हैं। एक्चुअली जैसा हम समझ रहे हैं कि इतना इजी होता है और इतने बेनिफिट्स हमको हैं, क्या वैसा रियल में हो पाता है या कुछ इसकी लिमिटेशंस होती हैं? तो आइए इसके लिमिटेशन यानी सीमाओं पर एक नज़र डालें।
सबसे पहली बात तो यह है कि व्यापार की वास्तविक आय का पता इससे नहीं चल पाता, क्योंकि बिजनेस में इतनी सारी एक्टिविटीज होती हैं, बहुत सी एक्टिविटीज ऐसे होती हैं जिनको हम ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग या फाइनेंसिंग में कवर नहीं कर पाते, और यही कारण है कि अभी भी बहुत सारी एक्टिविटीज छूट जाती हैं जो व्यापार की गतिविधियां होती हैं, लेकिन यहाँ पर हम उसको शो नहीं करते और उसकी क्या स्थिति है ये पता नहीं चल पाता। दूसरी लिमिटेशन ये है कि इसे आय विवरण में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। कैश स्टेटमेंट है लेकिन इतनी इनकम हुई है, ये इनकम स्टेटमेंट है, ये कहा जाना कहीं ना कहीं गलत होगा और ना ही हम उस कैश स्टेटमेंट को इनकम स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर पाते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं है कि जो कैश अवेलेबल है फर्म में वो सब के सब इनकम ही हो, सब के सब आय से ही प्राप्त की गई हो। तो ये एक इसकी लिमिटेशन है। एक बात यहाँ पे और महत्वपूर्ण आती है कि ये जो CASH FLOW STATEMENT होता है ये पिछले दो वर्ष की आर्थिक स्थिति के आधार पर बनाया जाता है। दो वर्षों की स्थिति को कंपेयर करके हम बना सकते हैं, एक अनुमान हम लगा सकते हैं कि दो वर्षों के आधार पर ये कैश के इनफ्लो या आउटफ्लो को कैसे रिप्रेजेंट करता है। लेकिन केवल ये अनुमान के आधार पर हम कह सकते हैं, इसलिए हम इसको मान सकते हैं कि यहाँ पर जो जानकारी दी गई है, ऐतिहासिक जानकारियाँ दी गई हैं, पुरानी जानकारियाँ दी गई हैं। भविष्य में अगर किसी प्रकार के बड़े परिवर्तन की आशंका हो जाती है तो वहाँ पर फिर इसके आधार पर कोई योजना बनाना कहीं ना कहीं थोड़ा सा गलत हो सकता है या कह सकते हैं कि हानिकारक हो सकता है एक फर्म के लिए। यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि इससे कंपनी की वास्तविक तरलता का पता नहीं चलता। हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करते हैं, रोकड़ और रोकड़ समतुल्यता की बात करते हैं। रोकड़ तो अपने आप में वो तो है ही कैश, रोकड़ है। रोकड़ जैसी जो बहुत ज्यादा लिक्विड है उसको हम मान लेते हैं कि रोकड़ जैसी। तो बैंक इंश्योरेंस से रिलेटेड बहुत सारी चीजों को हम उसमें शामिल तो कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी बहुत से करंट एसेट्स ऐसे होते हैं जिनको हम लिक्विड मान सकते हैं। तो क्योंकि उनको ना तो हमने ऑपरेटिंग में इंक्लूड किया, ना फाइनेंसिंग में इंक्लूड किया और ना ही उनको हमने इन्वेस्टिंग में इंक्लूड किया, तो बहुत से ऐसे लिक्विड एसेट्स होते हैं जो यहाँ पर आने से, लिखने से छूट जाते हैं। वैसे इसकी एक लिमिटेशन ये है कि इस विवरण का प्रयोग निश्चित समय में निश्चित उद्देश्य के लिए नहीं किया जा सकता। कोई प्रॉपर इसका उद्देश्य नहीं होता कि इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए इसका हम प्रयोग करें। जिसे हम ये नहीं कह सकते कि कानूनी प्रक्रिया के लिए हम इसका उपयोग करें, बिजनेस क्रय विक्रय के लिए हम इसका उपयोग करें। एक नॉर्मल ऑपरेटिंग बिजनेस के लिए एक व्यापार चल रहा है, कैश की स्थिति की जानकारी होनी चाहिए, इसलिए हम इसको, इसको बनाते हैं और काफ़ी इससे हमको लाभ प्राप्त होता है, ये अलग चीज़ें हैं। लेकिन कोई निश्चित उद्देश्य निर्धारित कर पाना कहीं ना कहीं कठिन है।
वैसे ही एक सीमा यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि इस विवरण के द्वारा आर्थिक दक्षता को नहीं मापा जा सकता है। क्या स्थिति है फर्म की, ये हम केवल कैश के आधार पर कैसे कह सकते हैं? कैश इक्विवेलेंट के आधार पर या लिक्विड एसेट्स के आधार पर हम कैसे कह सकते हैं, जबकि हमारे पास कैश में बहुत सारे इनकम, एक्सपेंडिचर, एसेट्स जो कि fix variable assets, liability, current liability, contingent liability, बहुत सारी मदें हमारे सामने होती हैं। तो केवल कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के स्थिति को पढ़कर हम कैसे किसी बिजनेस की आर्थिक दक्षता को, उसकी इकोनॉमिक जो स्थिति है, कंडीशन है, उसको प्रकट कर सकते हैं।